प्रियंका चोपड़ा के बाद दोहया सतरा में मिस वर्ड का खिताब जीतने वाली मानुशी छिल्लर को तो आप सब जानते होंगे जो एक डॉक्टर भी है लेकिन क्या आपको पता है आखिर कैसे डॉक्टर की पढ़ाई के साथ मानुशी ने मॉडलिंग की और आप बॉलिव मानुशी का जनब 14 माई 1997 को जाजर हर्याना में हुआ और 2022 के हिसाब से यह 25 साल की है मानुशी के पिता एक डॉक्टर और साइंटिस्ट है और इनकी मा डॉक्टर है मानुशी ने स्कूल की पढ़ाई सेंट थोमस स्कूल धेली से की और मानुशी पढ़ाई में काफी अब बात करते हैं मानुशी छिलर के करियर के बारे में मानुशी ने साल 2016 में मिस इंडिया और फिर साल 2017 में उन्होंने एक बार फिर फिर फेमिनम मिस इंडिया हर्याना में हिस्सा लिया और एक बार फिर विजेता का खिताब जीता इसके बाद उन्होंने 25 जुन 2017 को यश्राज फिल्म स्टूडियो में आयोजित फिनाले इवेंट में कॉम्पिटिशन का खिताब फेमिनम मिस इंडिया वर्ल्ड 2017 में भारत को रिप्रेजेंट किया मिस वर्ल्ड में हिस्सा लेन भारत की चोथी ब्यूटी with a purpose winner है और मिस वर्ल्ड और ब्यूटी with a purpose एक साथ जीतने वाली वे पहली महिला है और दोस्तों मैं आपको बता दूमानुसी मिस वर्ल ताज जीतने वाली छटी भारतिये महिला बनी थी वह पिरेंका चोपरा के बाद दूसरी भारतिये बनी जि यह फिल्म वैसे तो दिवाली 2020 में रिलीज होने वाली थी लेकिन कोवीड की वज़े से इस फिल्म को पोस्पॉन कर दिया गया और अब यह फिल्म 3 जून 2022 को रिलीज हुई है और मानुशी की दूसरे फिल्म विक्की कोशल के साथ आने वाली है जिस फिल्म का नाम दा आपको कैसा लगा चलिए मिलवा कि आपको मानुशी छिल्लर की फैमिली से तो इनके पिता का नाम है मित्रा बासु छिल्लर और इनकी मा का नाम है नीलम छिल्लर और इनका एक भाई भी है जिनका नाम है डाल मित्रा छिल्लर और इनकी एक बेहन भी है जिनका नाम है दिवान हाउस हरियाना में हैं लेकिन फिलाल ये मुंबई में रहती हैं जैसे कि आप इन पिक्चरों में इनका घर देख सकते हैं वही बात करें मानुशी छिल्डर के मानुशी छिल्डर महीने का लगवक 26 लाक रुपे कमा लेती है और इन्होंने फिल्म समराट पृत्वी राज करने के लिए एक करोर रुपे चार्च किये हैं वही बात करें मानुशी छिल्डर के नेटवर्ट के बारे में तो दोस्तों इनका नेटवर्ट है लगवग 28 करोर रुपे तो ये थी मानुशी छिल्डर की लाइव इस्टाइल वीडियो आपको वीडियो कैसी लगी है आप हमें कमेंट कर के जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो कर देना लाइक अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना